बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाएँगे मटर गोश्त, जो बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बनाएँगे और ये झटपट बन जाएगा और बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाला है आज ये। जिसके लिए मैंने तकरीबन तीन पाव के करीब मेरे पास वो है मटन। आप इसमें बीफ या चिकन जो भी आपको पसंद हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। दो सुरख रंग के टमाटर हैं, ये फ्रीज़र में रखे हुए थे, वहाँ से मैंने निकाले, इसका छिलका रिमूव किया और इसको चट्टू बटे में पीस लिया, इसका पेस्ट बना लिया। ये साबुत गरम मसाला है इसमें, एक बड़ी इलायची, तकरीबन दो से तीन अदद छोटे छोटे पीस दालचीनी के, काली मिर्चें, लौंगें और साबुत ज़ीरा जो है उसमें। सफ़ेद रंग का और काले रंग का जो भी हो। और साथ इसमें टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है और तकरीबन आधा किलो के करीब मेरे पास मटर के दाने हैं। दो मैंने मीडियम साइज़ की प्याज ली है और इसको इस तरह चॉप कर लिया। एक कप मैंने इसमें ऑयल डाला है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्लेम मैंने ऑन कर लिया है। बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए खाना बनाया करें, इससे एक तो खाने में बरकत होती है और दूसरा खाना बहुत ही टेस्टी बनता है। अब मैं इसको तकरीबन पाँच से छः मिनट प्याज को ब्राउन करूँगी, फिर उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ। वीडियो जो है स्टार्ट से एंड तक देखिएगा, कोई भी चीज़ स्किप ना कीजिएगा ताकि आपकी रेसिपी जो है वो सेम बने। ये देखें, प्याज जो हमारा ब्राउन, लाइट ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें जो हमारे पास मटन है वो इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसको एक से दो मिनट है इसमें भूनेंगे। इस स्टेज में हम इसमें गरम मसाला ऐड कर देंगे, इसको साथ भूनेंगे। साथ ही हम इसकी अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बर्तन को अच्छे से साफ कर लिया करें, कोई भी चीज़ ज़ाया ना किया करें। इस तरह इसको अच्छे से एक से दो मिनट अब हम अच्छे से भूनेंगे। ये देखें अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। फ्लेम आप स्लो कर लें। अब इसमें हम वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून इसमें मैंने सुरख मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। वन एंड हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से हम इसमें मिक्स करेंगे। आप जो है स्पाइसेस अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब साथ ही मैं इसमें ये टमाटर का जो पेस्ट है वो ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से एक से दो मिनट भूनूँगी। जितनी इसकी अच्छे से भुनाई हम करेंगे उतना ही इसका टेस्ट जो है ज़बरदस्त होगा इंशाअल्लाह। आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, इंशाअल्लाह आप सबको बहुत ही ये पसंद आएगी।
ये देखिए माशाल्लाह हमारा जो गोश्त है भून चुका है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी इतना ऐड कीजिएगा कि हमारा गोश्त जो है वो अच्छे से गल जाए। और अब मैं इसको तकरीबन 20 मिनट प्रेशर लगा दूंगी। ये आप देगची में भी बना सकते हैं, लेकिन ये प्रेशर में झटपट बन जाएगा। अब मैं इसको 20 मिनट का प्रेशर लगा दूंगी, फिर 20 मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें गोश्त जो है हमारा तकरीबन 90 परसेंट जो है वो गल चुका है। और इसमें ये देखें मसाला थोड़ा सा रह गया, अभी हम इसमें इसके साथ ही मटर ऐड कर देंगे और मटर और गोश्त को अच्छे से भूनेंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट, जब तक कि इस पर घी बाहर नहीं आ जाता। ये देखिए माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा गोश्त और मटर अच्छे से भून चुके हैं, ऑयल जो है ऊपर आ चुका है। और ये देखिए मसाला जो है कितना स्मूथ सा बना है। अब मैं इसमें इतना पानी डाल लें जितना कि आपको ग्रेवी चाहिए। जितनी ग्रेवी आपको रिक्वायर्ड है उतना आप इसमें पानी ऐड करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इसमें तकरीबन एक गिलास के करीब पानी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसको अब मैं तीन मिनट के लिए प्रेशर लगा दूंगी ताकि हमारे मटर जो हैं वो भी अच्छे से गल जाएं और जो टेन टेन परसेंट जो है मीट हमारा अभी नहीं गला वो भी अच्छे से गल जाए। फिर मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। जी तीन मिनट हो चुके थे, प्रेशर मैंने इसका निकाल दिया और इसको मैंने देचकी में शिफ्ट कर लिया। देखिए माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सालन की लुक कितनी ज़बरदस्त आई है और इसकी ग्रेवी देखें कितनी सॉफ्ट बिल्कुल स्मूथ बनी है। अब इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे तकरीबन चार अदद हरी मिर्चें। आप इसमें मिर्चें अगर ज़्यादा लाइक करते हैं तो ज़्यादा भी इसमें ऐड कर सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं। और साथ ही इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर और साथ हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी वन टेबल स्पून। इससे इसका टेस्ट जो है और ज़्यादा बढ़ जाएगा और खुशबू भी अच्छी आने लगेगी और जो सालन का ऑयल है वो फ़ौरन से ऊपर आ जाएगा। ये देखें माशाल्लाह। और साथ ही इसमें अब हम हरा धनिया ऐड कर देंगे। इसको आप तनूर की रोटी के साथ, घर की चपाती के साथ और पराठे के साथ जैसे मर्ज़ी खाएं और इंजॉय करें। ये बहुत ही टेस्टी बना है। जहाँ भी रहें खुश रहें, खुशियाँ बांटें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर, हमारे घरों पर खुसूसी रहम और करम फरमाए, आमीन। अब मैं आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।